नमस्कार दोस्तों, Arvind Kejriwal के मुख्यमंत्री पद के इस्तीफा देने के साथ ही आम आदमी पार्टी के सामने एक नई समस्या आ गई है कि अब Arvind Kejriwal रहेंगे कहाँ। अब तक तो वो दिल्ली में मुख्यमंत्री आवास में रहते थे। आज आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि Arvind Kejriwal मुख्यमंत्री आवास और मुख्यमंत्री को मिलने वाली सारी सुविधाओं को अब जल्दी ही छोड़ देंगे।
मुख्यमंत्री के तौर पे बहुत सारी सुविधाएं किसी भी व्यक्ति को मिलती हैं। Arvind Kejriwal को भी वो सुविधाएं मिली हैं। कल जब उन्होंने इस्तीफा दिया तो पहली बात उन्होंने की कि अब हम ये सारी सुविधाएं छोड़ देंगे, मुख्यमंत्री को मिलने वाली सारी सुविधाएं छोड़ देंगे। बाकी नेताओं की हालत हम जानते हैं, अगर कभी किसी पद पे पहुंच गए, कोई सुविधा मिल गई तो उसको नहीं छोड़ने के लिए सालों साल लड़ाई लड़ते हैं, घर से मकान से चिपके रहते हैं। लेकिन Arvind Kejriwal ने फैसला किया है कि वो, उन्होंने कहा हम अपना मकान खाली करेंगे, हम अपना घर खाली करेंगे।
इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में संजय सिंह ने यह भी कहा कि हालांकि Arvind Kejriwal की सुरक्षा को लेकर हमेशा एक कंसर्न बना रहता है, फिर भी वो मुख्यमंत्री को मिलने वाली इस सुरक्षा को भी अब छोड़ देंगे।
उनकी सुरक्षा को लेकर भी सवाल है, एक नहीं कई बार उनके ऊपर हमले हुए। हमने उनसे कहा, समझाने की कोशिश की कि आपकी सुरक्षा को खतरा है, कई बार आप पे हमला हो चुका है, मां-बाप घर में थे उस वक्त भी उनके घर पे हमला हो चुका है, भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने हमला किया है, कई बार उनको शारीरिक नुकसान पहुंचाया गया, कहीं काली फेंकी गई, कहीं हमला किया गया, चोट पहुंचाई गई। ये सारा कुछ हुआ Arvind Kejriwal के साथ। उनके बूढ़े मां-बाप हैं, उनकी पत्नी है, उनके बच्चे हैं, उनकी सुरक्षा को लेकर हम सब चिंतित हैं। हमने समझाने की कोशिश की कि ये घर सिर्फ मुख्यमंत्री के तौर पे ही नहीं बल्कि आपकी सुरक्षा की दृष्टि से भी जरूरी है। लेकिन उन्होंने तय किया कि हमारी रक्षा भगवान करेगा, ईश्वर करेगा। मैं छह महीने जेल में रहा, खूंखार अपराधियों के बीच में रहा, लेकिन बावजूद इसके ईश्वर ने मेरी रक्षा की, ईश्वर ही मेरी रक्षा करेगा।
देखिए, राजनीति के जितने भी जानकार हैं या जो लोग Arvind Kejriwal की राजनीति को समझते हैं, वो पहले ही कह रहे थे कि मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देने के बाद Arvind Kejriwal मुख्यमंत्री आवास को तो जरूर ही छोड़ देंगे। इसके दो बड़े कारण हैं। दिल्ली के इस मुख्यमंत्री आवास को Arvind Kejriwal सरकार ने ही बनाया है और जब से ये आवास बना है, Arvind Kejriwal के ऊपर इस आवास को लेकर भ्रष्टाचार के आरोप लगातार लगते रहे हैं। कुछ लोग तो इस मुख्यमंत्री आवास को Arvind Kejriwal का शीश महल कहते हैं। तो अब इस आवास को छोड़कर Arvind Kejriwal ये दिखाना चाहेंगे कि मुझे मुख्यमंत्री आवास से कोई लगाव नहीं है, मैंने तो ये आवास दिल्ली के सभी मुख्यमंत्रियों के लिए बनवाया था। और दूसरा कारण है इस आवास को छोड़कर एक छोटे से घर में शिफ्ट होकर Arvind Kejriwal अपनी आम आदमी वाली छवि को एक बार फिर से पुनर्जीवित करना चाहेंगे। अगर आप Arvind Kejriwal की राजनीति की एनालिसिस करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि उनकी राजनीति का एक सिद्धांत ये भी है कि जो दिखता है वही बिकता है। जब उन्होंने अपनी राजनीति की शुरुआत करी थी तो एक नीली वैगनार में चलते थे, बिजली के खंभों के ऊपर चढ़ जाते थे, अगर कोई उनको थप्पड़ मार देता था तो अगले दिन उसके घर पहुंच जाते थे। ये जो छोटे-छोटे सिंबोलिज्म है, ये उनकी राजनीति की आइडेंटिटी है। अब जब दिल्ली के चुनाव नजदीक हैं तो Arvind Kejriwal अपने राजनीति के इन्हीं दांव पेचों को एक बार फिर से इस्तेमाल करेंगे। फिलहाल घर के लिए Arvind Kejriwal सरकार के पास एक रिक्वेस्ट भेज सकते हैं, क्योंकि वो एक नेशनल पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, तो उन्हें दिल्ली में एक सरकारी आवास मिलेगा। तो अब वो सरकारी आवास में शिफ्ट होते हैं या अपने लिए कोई एक अलग छोटा सा घर देखते हैं, ये तो समय ही बताएगा। लेकिन अगले कुछ महीने दिल्ली की राजनीति काफी दिलचस्प होने वाली है। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।